आपने राजेश खन्ना की फिल्म हाथी मेरे साथी का वो गाना तो जरूर सुना होगा, जिस गाने का बोल है नफरत की दुनिया को छोड़ के प्यार की दुनिया में खुश रहना मेरे यार। राजेश खन्ना की फिल्म हाथी मेरे साथी का ये गाना ऐसा गाना था जो आज भी सुनने को मिलता है तो आंखों में आंसू आ जाते हैं। इस गाने को आवाज दिया है सुरों के सम्राट मशहूर गायक मोहम्मद रफ़ी ने और रफ़ी का गाया हुआ ये गाना बॉलीवुड फिल्म हाथी मेरे साथी का गाना है जो साल 1971 में रिलीज हुआ था और इसमें राजेश खन्ना और तनुजा की मुख्य भूमिकाएं थी। इस फिल्म को लेकर कहा जाता है कि जानवरों और इंसान के भावनात्मक रिश्ते पर आधारित इससे बेहतर फिल्म हो ही नहीं सकती। वैसे तो बॉलीवुड में ऐसी और कई फिल्में बनी होंगी, लेकिन इस फिल्म का कोई तोड़ नहीं है और ना ही किसी फिल्म ने इस फिल्म को अब तक टक्कर दिया है। हम आपको इस फिल्म के बारे में इसलिए बता रहे हैं क्योंकि अब भोजपुरी में भी हाथी मेरे साथी के नाम से फिल्म बनने जा रही है, जो कि भोजपुरी दर्शकों के लिए खुशखबरी भी हो सकती है कि हाथी मेरे साथी फिल्म का अब भोजपुरी वर्जन भी आने वाला है। और आपको बता दें कि इस नाम से साल 2021 में राणा दग्गुबाती की भी एक फिल्म रिलीज हो चुकी है और अब ऐसी फिल्म भोजपुरी भाषा में भी आने वाली है। तो चलिए हम आपको आगे की वीडियो में बताते हैं कि hathimeresathi bhojpuri भाषा में आने वाली फिल्म में लीड रोल में कौन होगा और इस फिल्म के डायरेक्टर प्रोड्यूसर कौन कौन है। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. बताया जा रहा है कि भोजपुरी में बनने जा रही फिल्म hathimeresathi में लीड रोल में भोजपुरी एक्टर यश कुमार नजर आने वाले हैं। यश कुमार मिश्रा अपनी इस आने वाली फिल्म के लिए कहते हैं कि हमारी फिल्म राजेश खन्ना की फिल्म हाथी मेरे साथी की कहानी से बिल्कुल अलग है। भोजपुरी एक्टर यश कुमार ने कहा कि राजेश खन्ना की फिल्म हाथी मेरे साथी तो अपने आप में एक कल्ट है। उस फिल्म के साथ अपनी फिल्म की तुलना करना सूरज को दिया दिखाने जैसा है। यानी यश कुमार ने कहा कि उस फिल्म का तो तुलना ही नहीं किया जा सकता है और ना ही वैसी कोई फिल्म अब दोबारा बनाई जा सकती है। लेकिन हमारी भी कोशिश ये है कि हम एक अच्छी फिल्म बनाएं। इस फिल्म की कहानी के जरिए समाज को हम हाथी के प्रति जागरूकता का संदेश देना चाहते हैं। आपको बता दें कि भोजपुरी भाषा में बनने जा रही फिल्म हाथी मेरे साथी का निर्देशन संजय श्रीवास्तव करने जा रहे हैं और इस आने वाली नई फिल्म को लेकर संजय श्रीवास्तव ने बताया है, हाथी मेरे साथी की शूटिंग हम लोग सितंबर से शुरू करेंगे। और इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि इस फिल्म की शूटिंग हम वहां के जंगलों में, यहाँ वहां के जंगलों में नहीं करेंगे, बल्कि केरल के जंगल में करेंगे। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि अगले महीने हम लोग केरल में, अ, इस फिल्म की शूटिंग के लिए परफेक्ट लोकेशन देखने जाएंगे और अगर वहां का लोकेशन हमको पसंद आ जाएगा और सब कुछ ठीक लगेगा तो हम केरल के जंगल में इस फिल्म की शूटिंग शुरू करेंगे। इसके साथ इस फिल्म को लेकर जानकारी देते हुए संजय श्रीवास्तव ने कहा कि हमारी फिल्म में पांच हाथी होंगे और इस फिल्म में हम केरल से प्रशिक्षित हाथी लेकर आएंगे ताकि हाथी की वजह से किसी को नुकसान ना हो और शूटिंग के दौरान इस बात का पूरा ख्याल रखा जाएगा कि हाथियों को किसी प्रकार की कोई हानि या कोई नुकसान न पहुंचे। इसलिए हम जब भी इस फिल्म की शूटिंग करेंगे तो जानवर के डॉक्टर की टीम हमेशा शूटिंग के दौरान हमारे साथ मौजूद रहेगी और शूटिंग से पहले भारतीय पशु कल्याण बोर्ड से जो भी औपचारिकताएं होंगी उसे पूरी कराई जाएगी और इस फिल्म को लेकर पूरी तरह से सुरक्षा की तैयारी की जाएगी और सभी सुरक्षाओं को ध्यान रखा जाएगा।
और तब जाकर इस फ़िल्म की शूटिंग की जाएगी, ताकि जब फ़िल्म की शूटिंग हो तब ना ही किसी आम जनमानस को कोई नुकसान हो और ना ही हाथियों को कोई दिक्कत हो और कोई हानि ना पहुँचे। इतना ही नहीं, आपको बता दें कि भोजपुरी फ़िल्मों के सुपरस्टार यश कुमार जल्द ही बड़े पर्दे पर एक के बाद एक तीन धमाका करने वाले हैं और इस बात की जानकारी यश कुमार ने खुद अपने सोशल मीडिया पोस्ट से दिया है। एक और जहाँ उन्होंने हाल ही में अपनी तीन फ़िल्में जोकर, कभी अलविदा न कहना और चाची नंबर वन की शूटिंग पूरी कर ली है, वहीं बीते मंगलवार को उन्होंने तीन नई और फ़िल्मों की लॉन्चिंग भी की है और तीनों फ़िल्मों का भव्य मुहूर्त एक साथ संपन्न हुआ। और आपको बता दें कि इन तीन में से दो फ़िल्में यश कुमार की सुपरहिट फ़िल्म नागराज और लाडो का सिक्वल है, जबकि एक फ़िल्म हाथी मेरे साथी नई कहानी और नई टाइटल से बन रही है और कहा जा रहा है कि इन तीनों फ़िल्मों की शूटिंग जल्द ही शुरू होने वाली है। और फ़िल्म नागराज टू और लाडो टू और हाथी मेरे साथी का मुहूर्त के मौके पर यश कुमार ने यह भी बताया, इन फ़िल्मों का डायरेक्शन सुजीत वर्मा और संजय श्रीवास्तव करेंगे। यश कुमार ने कहा कि इन तीनों फ़िल्मों की कहानी बेहतरीन है, ये फ़िल्में उन दर्शकों को बहुत पसंद आएगी जो भोजपुरी में क्वालिटी एंटरटेनमेंट देखने की इच्छा रखते हैं। इतना ही नहीं, यश कुमार ने बताया कि नागराज टू और लाडो टू और हाथी मेरे साथी निर्माता निधि मिश्रा हैं, जो कि उनकी पत्नी है और इन फ़िल्मों की शूटिंग जल्द ही नेपाल, हैदराबाद, गुजरात के खूबसूरत खूबसूरत लोकेशंस में होंगी। एक्टर यश ने यह भी कहा कि नागराज और लाडो तब आई थी तो जब आई थी तो दर्शकों को बहुत पसंद आई थी। ऐसे में वो इन फ़िल्मों की कहानी को सीक्वल के ज़रिए आगे बढ़ाया जाएगा, जबकि फ़िल्म हाथी मेरे साथी पूरी तरह से नए कॉन्सेप्ट पर आधारित फ़िल्म होगी। इस फ़िल्म की कहानी के ज़रिए वो समाज को हाथी के प्रति जागरूक करने का संदेश भी देना चाहते हैं। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।